प्यारे विद्यार्थियों, आज का टॉपिक है सामाजिक प्रकारों अर्थात समाजों के वर्गीकरण के नियम। दुर्खीम के अनुसार जो सामाजिक तथ्य का सिद्धांत है, उसके अंतर्गत दुर्खीम ने सामाजिक प्रकार का जो उल्लेख किया है या समाजों के जो वर्गीकरण के जो नियम बताए हैं, उसका इस वीडियो में आज विस्तार से चर्चा करेंगे। दुर्खीम ने अपनी पुस्तक के चौथे अध्याय में सामाजिक प्रकारों या समाजों के वर्गीकरण के नियमों को उल्लेख किया। सामाजिक अनुसंधान की वैज्ञानिक पद्धति में वर्गीकरण की प्रक्रिया का एक महत्वपूर्ण कदम है। दुर्खीम ने समाजों के विकास के आधार पर उनके वर्गीकरण की पद्धति अपनाई। समाज के प्रकारों के बारे में पहले से ही कोई विचार बनाने की बजाय यह आवश्यक है कि पहले प्रत्येक समाज का अवलोकन, व्याख्या और तुलना कर दी जाए। समाजों के वर्गीकरण करने से पहले प्रत्येक समाज की समस्त विशेषताओं का अध्ययन करके उनमें पाई जाने वाली समानताओं व असमानताओं के आधार पर उन्हें विभिन्न समूहों में बांटा जाना चाहिए। भिन्न भिन्न समाजों की विशेषताओं की सूची बनाना एक कठिन कार्य है। इसलिए समाजों की समस्त विशेषताओं की एक व्याख्या और तुलना करने की अपेक्षा समाजों के विभिन्न प्रकारों की प्रमुख विशेषताओं का अध्ययन कर लेना चाहिए। सामाजिक विशेषताओं के आधार पर महत्वपूर्ण लक्षणों को चुनना उपयुक्त है। दुर्खीम ने समाजों का वर्गीकरण करने के लिए सरलता को आधार माना है, अर्थात समाजों का विकास सरलता से जटिलता की ओर हुआ है। यह बात दुर्खीम ने स्पेंसर से ग्रहण की। स्पेंसर ने भी उद्विकास के नियम के आधार पर समाजों को दो भागों में बांटा, एक सरल समाज और दूसरा जटिल मिश्रित समाज। किंतु उसने इनकी विशेषताओं का उल्लेख नहीं किया। यह कार्य दुर्खीम ने किया। दुर्खीम के अनुसार सरल समाज वह समाज है जिसके अंतर अंदर भिन्न भिन्न निर्मायक इकाइयाँ नहीं होती, वरन एक ही संपूर्णता होती है, जैसा कि जीवों के शरीर रचना में देखने को मिलती है। सरलता के आधार पर दुर्खीम ने चार प्रकार के समाजों को उल्लेख किया।
पहला है सरल समाज, सिंपल सोसाइटीज। सरल समाज को परिभाषित करते हुए दुर्खीम लिखते हैं कि सरल समाज वह समाज है जो अकेला कार्यरत संपूर्ण है, जो किसी के अधीन नहीं है तथा जिसमें परस्पर सहयोग पाया जाता है। सरल समाज के खंड सेगमेंट्स नहीं होते, अर्थात सरल समाज में और अधिक सरल समाज सम्मिलित नहीं होते तथा इसमें अतीत में भी किसी तरह के खंड या अन्य सामाजिक सम्मिलित नहीं होने चाहिए। दुर्खीम ने सरल समाज के उदाहरण में घुमक्कड़ों के झुंड एवं गोत्र को दर्शाया है। घुमक्कड़ों के झुंड में न तो पहले कभी कोई सरल समाज सम्मिलित था और नहीं अब है। यह समाज एक सामाजिक खंड कहा जा सकता है। गोत्र भी घुमक्कड़ झुंड की भांति सरल समाज है। झुंड एवं गोत्र ही वर्गीकरण का प्रथम सोपान है। जब से सरल खंड विहीन इकाई है और जिसकी पुनरावृत्ति से अधिक जटिल समाजों का निर्माण होता है, उसने इन मानव समूहों को प्रारंभिक बीज कहा है, जिसमें अन्य समस्त सामाजिक रूपों समाज का विकास हुआ है। इन समाजों में श्रम विभाजन एवं विशेषीकरण नहीं पाया जाता है और सामाजिक जीवन के विभिन्न पक्षों का पूर्ण एकीकरण पाया जाता है। बहुखंडीय सरल समाज, इन्हें मिश्रित समाज भी कहते हैं। इनका निर्माण गोत्र समूह के मिश्रण से होता है, जिनमें एक से अधिक पहले से विद्यमान खंडों का समावेश होता है, इसलिए इन्हें बहुखंडीय समाज कहा जाता है। चूँकि इनका निर्माण करने वाले खंड सरल समाज होते हैं, अतः ये बहुखंडीय सरल समाज कहलाते हैं। दुर्खीम ने ऑस्ट्रेलिया की जनजाति, अमेरिका की इरावक्सी जनजाति एवं प्राचीन यूनान की बिरादरी को इन समाजों की श्रेणी में सम्मिलित किया है। सरल बहुखंडीय समाज में कई गोत्र होते हैं जो एक ग्राम के रूप में संगठित हो जाते हैं। इस दृष्टि से छोटे छोटे गांव भी इसी श्रेणी में के समाज हैं। तीसरा साधारण मिश्रित बहुखंडीय समाज, इनका निर्माण बहुखंडीय सरल समाजों के मिश्रण से होता है। इनकी सामाजिक संरचना जटिल हो जाती है। जनजातियों को इसी श्रेणी के समाजों में रख सकते हैं। रोम के नगर राज्यों का निर्माण करने वाली जनजातियों को भी दुर्खीम इसी श्रेणी के समाज कहता है। इसके बाद दोहरे मिश्रित बहुखंडीय समाज।
दुर्खीम इन्हें सबसे जटिल समाज कहता है, जो विकास के क्रम में उच्चतम क्रम में है। इनका निर्माण साधारण मिश्रित बहुखंडीय समाजों के मिश्रण से होता है। बड़े बड़े नगर और राजधानियाँ इसी प्रकार के समाजों की श्रेणी में आते हैं। दुर्खीम कहते हैं कि वर्गीकरण की श्रेणियाँ और भी हो सकती हैं, ये तो केवल एक उदाहरण मात्र है। तो हम ये कह सकते हैं कि दुर्खीम ने सबसे पहले जो सरल समाज की बात कही, उन्होंने कहा कि समाज का विकास सरलता से जटिलता की ओर होता है। जैसा कि स्पेंसर ने अपने उद्विकास के सिद्धांत में समझाया, लेकिन स्पेंसर ने इसकी कोई विशेषता को उल्लेख नहीं किया, दुर्खीम ने इसकी विशेषता को उल्लेख किया। और सरल समाज जो गोत्र या कुटुंब के रूप में, जिसके अंतर्गत कोई और अन्य समाज सम्मिलित नहीं होते हैं, उनको दुर्खीम सरल समाज की संज्ञा देता है। अर्थात कहने का तात्पर्य है कि जिन समाजों का और अधिक विभाजन नहीं किया जा सकता, वो सरल समाज की श्रेणी में आएंगे। इसके बाद जो दूसरे प्रकार के बारे में दुर्खीम ने कहा, मिश्रित सरल समाज, जिसमें एक या दो गोत्र के लोग सम्मिलित होते हैं, एक से अधिक सरल समाज मिल जाता तो मिश्रित सरल समाज हो जाता है। यह प्राचीन अवस्था से थोड़ा आगे चलकर कि आगे चलने वाल चलने के बाद जिस समाज का विकास हुआ उसको इसमें शामिल किया जाता है। इसके बाद मिश्रित बहुखंडीय समाज, जिसमें मिश्रित समाज कई एक या एक से अधिक जो मिश्रित समाज मिलते हैं उसको मिश्रित बहुखंडीय समाज का नाम दिया दुर्खीम ने। इसके बाद जो दोहरे मिश्रित बहुखंडीय समाज की कल्पना जो दुर्खीम ने की, इसको हम जटिल समाज भी कह सकते हैं। तो, तो समाजों का वर्गीकरण सरलता से जटिलता की ओर हुआ है। जिस समाज जिन समाजों का कोई विभाजन नहीं किया जाता वो सरल समाज है, और जिन समाजों का वर्गीकरण किया जाता है जो मिश्रित बहुखंडीय समाजों के श्रेणी में आते हैं, उनको दुर्खीम जटिल समाज कहता है।
जटिल समाजों का जो विकास क्रम है वो उच्चतम क्रम में है और सरल समाजों का जो विकास क्रम है वो निम्न क्रम का है। अर्थात सरल समाज अविकसित हैं, बिल्कुल उनका जीवन स्तर सरल है, सामान्य है। जबकि मिश्रित बहुखंडी या जटिल समाजों का जो जीवन स्तर है, वो विकसित है, उच्चतम स्तर का है और बड़े बड़े जो नगर और राजधानियाँ हैं, वो इसी प्रकार के समाजों की श्रेणी में आते हैं और गाँव और ढाणियाँ हैं, वो साधारण या सामान्य समाजों की श्रेणी में आते हैं। धन्यवाद छात्रों, जय हिंद, जय भारत।